महाराष्ट्र के नागपुर में चार मंदिरों में Dress Code लागू किया गया है और Dress Code की वजह से विवाद हो गया है। नमस्ते, मैं राशिद। महाराष्ट्र मंदिर महासंघ ने जानकारी दी है। यह पता चला है कि गोपाल कृष्ण मंदिर धंतोली, संकट मोचन पंचमुखी हनुमान मंदिर जो बेलोरी सावनेर में है, बृहस्पति मंदिर कानोली बारा में है और हिलटॉप दुर्गा माता मंदिर मानवता नगर, इन मंदिरों में अब आपत्तिजनक कपड़े पहनने पर एंट्री नहीं दी जाएगी। लोग ये कह रहे हैं कि आपत्तिजनक क्या है और क्या नहीं है, इसका फैसला होगा कैसे। हालांकि महाराष्ट्र मंदिर महासंघ के जो कोऑर्डिनेटर हैं उनसे मेरी बात हुई, उनका ये कहना है कि मंदिर के बाहर पोस्टर लगाए गए हैं जिसमें ये लिखा गया है कि कटी फटी जीन्स, स्कर्ट जैसे आपत्तिजनक कपड़े पहनकर मंदिर में ना आए। उन्होंने कहा कि हमारा उद्देश्य मंदिरों की पवित्रता की रक्षा करना है। लिबरल सोच वाले ये कह रहे हैं कि कटी फटी जीन्स यानी रिप्ड जीन्स अगर है तो ये तो स्टाइल की कैटेगरी में आती है, ये कहीं से भी अश्लील या फिर आपत्तिजनक कैसे कहा जाए इसे। स्कर्ट अमूमन जब लड़कियां पहनती हैं इसे क्यों आपत्तिजनक कहा जाना है। लिहाजा कई लिबरल सोच के लोग ये कह रहे हैं कि ये तो संकुचित मानसिकता बताने वाली चीज है। हालांकि पहले भी कई मंदिरों पर Dress Code लागू हुए हैं और अब कुछ दिन पहले यानी कि मई की शुरुआत में आपको याद होगा तुलजा भवानी मंदिर ने भी आपत्तिजनक कपड़ों पर रोक लगाने की कोशिश की, लेकिन इस फैसले के बाद हंगामा शुरू हो गया था। आ, लोगों का कहना यह है कि मंदिर में पुरुषवादी सोच ही कई लोग बना करके रखना चाहते हैं। वो चाहते नहीं है कि लड़कियां अपनी मर्जी से मंदिर के अंदर एंट्री लें। यही एक वजह है कि अपनी पितृसत्तात्मक छवि को बनाए रखने के लिए और अपनी दुकानदारी को चलाने के लिए यह काम किया जा रहा है। आप सोचिए, रिप्ड जीन्स क्या आपत्तिजनक है? मेरा मानना है बिल्कुल नहीं। स्कर्ट आपत्तिजनक है? मेरा मानना है बिल्कुल भी नहीं। और आप भगवान के सामने, भगवान के मंदिर में कपड़ों के आधार पर Dress Code लागू करके ये कैसे साबित कर सकते हैं कि फला आदर्शों वाला धार्मिक है या फला आदर्शों वाला धार्मिक नहीं है? भाई, पूरे ऐसे कपड़े जिसमें शरीर का कोई हिस्सा नजर नहीं आए, क्या ये गारंटी है कि वो अपराधी नहीं होगा? क्या ये गारंटी है कि वो गुनहगार यानी पापी नहीं होगा? कपड़ों के आधार पर किसी की का दिल या फिर किसी की आत्मा में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, इसका फैसला तो नहीं किया जा सकता ना। पहला। दूसरा, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई किसी भी धर्म के किसी भी पुराण या किसी भी ग्रंथ में ये नहीं लिखा है कि फला कपड़ा पहनना है, फला कपड़ा नहीं पहनना है, फला कपड़ा पहनना है तो धार्मिक तरीके सही है या फिर फला कपड़ा पहनना है तो ये सही नहीं है। इसलिए जितने पुरोहित हैं, जितने मौलाना हैं, जितने पादरी हैं या जितने कट्टरपंथी सोच वाले लोग हैं, ये समझें। और दूसरी बात यह है कि विवादित कपड़ों को सिर्फ लड़कियों और महिलाओं के साथ ही जोड़ करके रखना ये कहां तक जायज है, ये भी सोचने वाली बात है। नमस्ते।